ओके गाइस, आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं जो कि स्टेफी कैरेक्टर के बारे में। एंड गाइस काफी लोगों का कमेंट और डिमांड आया है जो कि भाई स्टेफी कैरेक्टर जो एबिलिटी है वो किस तरीके से वर्क करता है एंड इसका जो काम क्या है पूरा डिटेल्स में वीडियो बना के दो एंड हम लोग को पता बिल्कुल नहीं है। एंड गाइस आप लोग को ये भी बताऊंगा स्टेफी कैरेक्टर को क्या डीजेलो के साथ यूज कर सकते हो एंड क्या गाइस आप लोग को स्काइलर के साथ जो एक्टिव कैरेक्टर है वो उसके साथ यूज कर सकते हो। एंड आप लोग को ये भी नहीं पता गाइस एक्टिव कैरेक्टर कौन सा है एंड पैसिव कैरेक्टर क्या है, तो आप लोग इस वीडियो के अंदर आप लोग को मैं बता दूंगा एक्टिव कैरेक्टर कौन सा है एंड पैसिव कैरेक्टर कौन सा है। So without wasting guys any more time video को स्टार्ट कर लेते हैं। So let's get started brother. What is up everyone, welcome back to yet another video. So basically guys Steffi जो कैरेक्टर है वो किस तरीके से काम करता है सबसे पहली बात। एंड गाइस आप लोगों ने काफी लोगों ने ऐसे डिमांड करके बोला था एंड कमेंट भी किया था पीजूष भाई तुम्हारा इंस्टाग्राम आईडी कौन सा है, तो आप लोगों के सामने दिख रहा होगा ये मेरा इंस्टाग्राम का आईडी है। अगर गाइस आप लोग चाहते हो तो फॉलो कर सकते हो। एंड गाइस अगर आप लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो गाइस वीडियो को एक लाइक भी कर देना एंड चैनल पे पहली बार आ रहे हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे सेट करना। एंड गाइस आप लोग कमेंट करके बताना नेक्स्ट वीडियो कौन सा टॉपिक के ऊपर आप लोगों को चाहिए। सो चले गाइस हम लोग देख लेते हैं जो कि स्टेफी कैरेक्टर का बिल्कुल एबिलिटी क्या है। एक एक करके मैं गाइस आप लोग को बताने वाला हूं जो कि स्टेफी कैरेक्टर का एबिलिटी क्या है। तो सबसे पहले बात गाइस आप लोग को यह जानना चाहिए स्टेफी कैरेक्टर एक्टिव कैरेक्टर या पैसिव कैरेक्टर है। तो आप लोग को मन में अभी डाउट आ रही होगा जो कि एक्टिव कैरेक्टर क्या होता है एंड पैसिव कैरेक्टर क्या होता है। सो बिल्कुल गाइस आप लोग को मैं बता देता हूं जो कि एक्टिव कैरेक्टर ऐसा होता है जिसका एक्टिव का स्किल होता है। मतलब गाइस आप लोग को यह समझना चाहिए जो कि एक्टिव स्किल क्या होता है। तो गाइस आप लोग को मैं बता देता हूं जो कि स्काइलर कैरेक्टर एक एक्टिव स्किल का कैरेक्टर है एंड डीजेलो का कैरेक्टर एक एक्टिव स्किल का कैरेक्टर है। लेकिन गाइस क्यों एक्टिव स्किल का कैरेक्टर है? क्योंकि गाइस उसका स्किल आप लोग को एक्टिव रहता है तो आप लोग को उसको यूज करना पड़ता है, तब भी आप लोग को बेनिफिट देखने को मिलता है। लेकिन गाइस अभी स्टेफी का मतलब कैरेक्टर क्या कैरेक्टर है ये भी गाइस मैं आप लोग को बताऊंगा। उससे पहले गाइस आप लोग को ये बता देता हूं पैसिव कैरेक्टर कौन सा कौन सा है। तो आप लोग को पता है जो कि पैसिव कैरेक्टर केरली कैरेक्टर भी पैसिव कैरेक्टर है एंड मोको कैरेक्टर भी पैसिव कैरेक्टर है एंड बहुत सारे कैरेक्टर ऐसे free fire के अंदर मौजूद है जो कि वो पैसिव कैरेक्टर है। गाइस आप लोग को पैसिव कैरेक्टर क्यों बोला जाता है उन लोग कैरेक्टर को, तो आप लोग मैं बता देता हूं तो वो ऑटोमेटिकली काम कर जाता है एंड पैसिव जो कैरेक्टर होता है उसका स्किल आप लोग कोई सा भी कैरेक्टर स्किल के साथ ऐड करके खेल सकते हो। लेकिन गाइस एक्टिव कैरेक्टर ऐसा होता है जो कि एक एक्टिव स्किल के साथ और एक एक्टिव स्किल कैरेक्टर ऐड करके बिल्कुल नहीं खेल सकते हो। एंड गाइस अभी मैं आप लोग को बता देता हूं जो कि स्टेफी जो कैरेक्टर है वो एक्टिव कैरेक्टर या पैसिव कैरेक्टर है। तो बिल्कुल गाइस आप लोग को पता नहीं है, मैं आप लोग को बता देता हूं स्टेफी कैरेक्टर गाइस आप लोग को एक्टिव कैरेक्टर मिलता है, मतलब गाइस इसको एक्टिव का स्किल है तो आप लोग को इसको यूज करना पड़ेगा तब भी आप लोग को बेनिफिट देखने को मिलेगा। एंड गाइस स्टेफी कैरेक्टर को आप लोग बिल्कुल डीजालो के साथ एंड स्काइलर के साथ एंड गाइस बहुत सारे ऐसे एक्टिव कैरेक्टर का जो है free fire के अंदर मौजूद है उसके साथ ऐड करके बिल्कुल नहीं खेल सकते हो। एंड तो अभी बात है गाइस हम लोग को स्टेफी कैरेक्टर के अंदर कैसा कैसा एबिलिटी मिलता है, मतलब कौन सा कौन सा एबिलिटी इसका काम करता है। तो चले गाइस उसको हम लोग को सबसे पहले जान लेते हैं। एंड स्टेफी कैरेक्टर का बिल्कुल आप लोग को जो एबिलिटी मिलता है बल्कि एक नहीं दो दो एबिलिटी इसका देखने को मिलता है। तो जब भी स्टेफी कैरेक्टर लेवल 1 का हो जाएगा तो डैमेज रिड्यूस करेगा 10% एंड जब भी लेवल 2 का कैरेक्टर हो जाएगा जो डैमेज रिड्यूस करेगा जो कि 12% एंड जब भी लेवल 3 का कैरेक्टर हो जाएगा तो डैमेज रिड्यूस करेगा जो कि 14% एंड जब भी लेवल 4 का कैरेक्टर हो जाएगा डैमेज को रिड्यूस करेगा 16% एंड जब भी लेवल 5 का कैरेक्टर हो जाएगा 18% जो कि डैमेज रिड्यूस करेगा एंड जब भी लेवल 6 का कैरेक्टर हो जाएगा 20% डैमेज रिड्यूस करेगा, मतलब मैक्स लेवल पे डैमेज जो रिड्यूस होगा जो कि 20%। एंड गाइस अभी आप लोग को मन में डाउट आ रहा है इस भाई ये क्या बोल रहा है, तो मैं गाइस आप लोग को प्रैक्टिकली गेम के अंदर भी समझा दूंगा। एंड बिल्कुल गाइस ये जो मैं आप लोग को बता रहा हूँ ये इसका पहला एबिलिटी है एंड इसका जो दूसरा एबिलिटी है कोई ग्रेनाइट एंड लॉन्चर से मारेगा तो आप लोग को 10% डैमेज कम देगा, ठीक है। तो आप लोग को इसको कैसे प्रैक्टिकली मैं आप लोग को बताऊंगा। एंड उससे पहले गाइस आप लोग जान लो जो कि ड्यूरेशन का जो टाइम कितना मिलता है, मतलब गाइस ड्यूरेशन का जो टाइम मिलता है जो कि 1 लेवल के 10 सेकंड मिलेगा एंड जो कि 2 लेवल पे 11 सेकंड मिलेगा एंड गाइस 3 लेवल पे 12 सेकंड मिलेगा एंड गाइस लेवल 4 पे 30 सेकंड मिलेगा। तो उसके बाद जो कि 14 सेकंड मिलेगा 5 लेवल पे एंड गाइस जो कि लेवल 6 पे जो कि 15 सेकंड मिलेगा। एंड जो कि गाइस ये ड्यूरेशन का टाइम है, मतलब मान लो गाइस डीजालो का गोला आप लोग प्ले करते हो उसको थोड़ा टाइम के लिए रहता है, ठीक है, उसके बाद बंद हो जाता है, कुछ ऐसा ही जो ड्यूरेशन का टाइम इधर बता चुका है। तो एंड गाइस जो कूल डाउन का टाइम वो कितना मिलेगा, मतलब गाइस आप लोग जो एबिलिटी को यूज करोगे then दोबारा एबिलिटी को यूज करने के लिए कितना टाइम लगेगा आप लोग को, ठीक है। लेवल 1 का जब भी कैरेक्टर हो जाएगा तो आप लोग जो टाइम लगेगा जो कि कूल डाउन का टाइम 85 सेकेंड एंड लेवल 2 का कैरेक्टर होने से 80 सेकेंड में लगेगा एंड लेवल 3 का कैरेक्टर होने से 75 सेकेंड लगेगा एंड गाइस लेवल 4 का कैरेक्टर होगा तो 70 सेकेंड लगेगा एंड गाइस लेवल 5 का जब भी कैरेक्टर होगा तो 65 लगेगा सेकेंड एंड गाइस लेवल 6 का मतलब मैक्स लेवल का कैरेक्टर होने से 60 सेकेंड लगेगा जो कि कूल डाउन होने में, दोबारा चार्ज होने में इस कैरेक्टर का। तो आप लोग को बिल्कुल प्रैक्टिकली गेम के अंदर जाके बिल्कुल आप लोग को मैं नॉर्मली समझा देता हूँ इसका एबिलिटी क्या क्या मिलता है। सो फाइनल गाइस अभी आप लोग देख सकते हो मैं गेम के अंदर आ चुका हूँ। Then guys Steffi character का एबिलिटी यूज किया तो एबिलिटी यूज करने के बाद इसका जो गोला की सर्कल की तरह आ रहा है इसका अंदर रह के जो कि काम करना पड़ेगा। मतलब गाइस आप लोग बंदे के साथ फाइट करना पड़ेगा इसके अंदर ही रह के ही। मतलब स्टेफी कैरेक्टर का एबिलिटी कुछ इस तरीके से यूज होगा, ठीक है। तो कुछ इस तरह से गोला टाइप का बन जाएगा एंड इसके अंदर रह के कोई बंदे को आप लोग को मारना पड़ेगा, ठीक है। एंड क्योंकि गाइस अगर इसके अंदर आओगे तो आप लोग को कम कम करके डैमेज मिलेगा। तो मैं पहले ही बताया था जो कि डैमेज रिड्यूस एंड जो कि आप लोग को पहले ही बता दिया था, ठीक है। एंड डैमेज रिड्यूस आप लोग को 20% मिलेगा 6 लेवल का अगर स्टेफी कैरेक्टर रहेगा तो। एंड गाइस उसके बाद मैं आप लोगों को बताया था जो कि ड्यूरेशन का टाइम, तो ड्यूरेशन टाइम क्या है, तो ड्यूरेशन जो हो रहा है अगर गाइस आप लोग को एबिलिटी को यूज किया तो देख सकते हो मैं एबिलिटी को यूज किया, then वो ड्यूरेशन जो हो रहा है मतलब धीरे धीरे जो जा रहा है तो उसको मतलब जब भी पहुंच जाएगा then दोबारा जो कि एबिलिटी चार्ज होगा। तो चार्ज होने में आप लोग को पता था, मैं पहले ही बताया था जो कि कूल डाउन टाइम जो कि कितना था, जो कि 60 सेकंड था, ठीक है। तो आप लोगों को कुछ इस तरीके से जो कि कूल डाउन होगा दोबारा यूज करने जो कि 60 सेकंड लगेगा। तो नॉर्मली गाइस मैं आप लोगों को बता देता हूँ स्टेफी कैरेक्टर का एबिलिटी ऐसा होगा, जब भी इस गोले के अंदर आप लोग रह के फाइट करोगे, ठीक है, कोई बंदा आपको डैमेज देगा तो 20% डैमेज कम लगेगा आप लोगों को, ठीक है। एंड गाइस इसका बाहर जब भी आ जाओगे नॉर्मली जैसे डैमेज लगता है वैसे ही लगेगा। एंड और एक बात गाइस, स्टेफी कैरेक्टर को लेकर आप लोग खेलोगे, ठीक है, एंड ग्रेनाइट लॉन्चर से कोई आप लोग को मारेगा, मतलब आपके पास स्टेफी कैरेक्टर है, आपको कोई डैमेज मतलब दे रहा है जो कि ग्रेनाइट से एंड लॉन्चर से, तो आप लोग को जो कि डैमेज बहुत ही कम पड़ेगा। मतलब गाइस मैं आप लोग को बताया था जो कि 10% डैमेज कम पड़ेगा, ठीक है। स्टेफी कैरेक्टर अगर आप लोग के पास रहेगा तो कोई ग्रेनाइट एंड लॉन्चर से मारेगा तो आप लोग को 10% डैमेज कम पड़ेगा। सो और एक बात गाइस, आप लोग जो गोला बनता है, देखो गाइस मैं इधर आ चुका हूं, then इसका एबिलिटी यूज करने के बाद, ठीक है, तो कुछ गोला टाइप का बनेगा, ठीक है। एंड इधर देखो मैं एबिलिटी यूज किया, then गोला टाइप का बन गया। तो इसके अंदर रह के गाइस आप लोग को फाइट करना पड़ेगा, इसका बाहर चला जाओगे तो गाइस बिल्कुल स्टेफी कैरेक्टर काम का नहीं होगा कुछ भी, ठीक है। एंड इसका अंदर रह के आप लोग को फाइट करना पड़ेगा। तो गरेना वालों को ये समझना चाहिए था गाइस, जो कि मतलब डीजल का गोला जैसे साथ में जाता है ऐसे स्टेफी कैरेक्टर का एबिलिटी साथ में जाता है, मतलब गोला साथ में जाता है तो कुछ काम का होता है स्टेफी कैरेक्टर। लेकिन गाइस मुझे इतना अच्छा नहीं लगा बिल्कुल ये कैरेक्टर, क्योंकि 500 डायमंड में एक कैरेक्टर आप लोग को मिल रहा है, ठीक है। तो आप लोग को मर्जी है गाइस, आप लोग चाहो तो बाई कर सकते हो, लेकिन गाइस मैं रिकमेंड करूंगा आप लोग बिल्कुल इस कैरेक्टर को बाय मत करो, क्योंकि गाइस ऐसा इतना अच्छा कैरेक्टर नहीं है, ठीक है। सो बिल्कुल गाइस आप लोग को पता चल चुका है जो कि स्टेफी कैरेक्टर का एबिलिटी किस तरीके से काम करता है। एंड गाइस अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया तो गाइस वीडियो को एक लाइक कर देना, एंड चैनल पे पहली बार आ रहे हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे सेट कर देना। एंड ये देख सकते हो मेरा इंस्टाग्राम का आईडी है, अभी तक गाइस आप लोगों ने फॉलो नहीं किया तो मुझे इंस्टाग्राम पे तो जरूर गाइस आप लोग फॉलो कर लेना। सो मिलते हैं गाइस कुछ न्यू और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक guys take care, bye bye.